नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। आज मैं आपको करा रही हूँ आपकी हिंदी की वर्कशीट नंबर 131। ये आपकी Class -2 की वर्कशीट है और ये आपकी पाठ Rimjhim के पाठ सूरज जल्दी आना जी से ली गई है। तो वर्कशीट शुरू करने से पहले आप अपनी क्लास लिखेंगे, सेक्शन लिखेंगे ए बी सी डी, आपका नाम और आपकी टीचर का नाम लिखेंगे और साथ में डेट भी लिखेंगे जो कि है 13 दिसंबर 2021। तो आइए शुरू करते हैं आपकी वर्कशीट। बच्चों, आप सभी ने सूरज जल्दी आना जी कविता तो पढ़ी थी, आशा है कि आशा है आपको कविता पढ़कर मजा आया होगा। आइए इस कविता से जुड़ी कुछ और बातें सीखते हैं। चलिए देखते हैं। अब सबसे पहले है, अभी कौन सा मौसम है। नीचे दिए गए चित्रों को देखकर इस मौसम से संबंधित वस्तु में रंग भरिए। तो अभी कौन सा मौसम चल रहा है, अभी मैं आपको बता देती हूँ। अभी सर्दी का मौसम चल रहा है। तो ये जो आइसक्रीम है ये हम कब खाते हैं? ये हम गर्मी के मौसम में खाते हैं। ये छाता हम कब लेते हैं? अब ये हम वर्षा के मौसम में लेते हैं। और ये हम सर्दी के मौसम में क्या जैकेट पहनते हैं। तो आप इस जैकेट को किसी भी कलर से कलर कर सकते हैं। मैं मान लीजिए इसको रेड कलर से कलर कर देती हूँ। आपको जो भी कलर जैकेट में अच्छा लगे आप उस कलर की जैकेट बना सकते हैं। ठीक है, इस तरीके से आप अच्छे से कलर कर दीजिएगा जैकेट में और लिख दीजिएगा कि अभी कौन सा मौसम चल रहा है। अभी सर्दी का मौसम चल रहा है। ठीक है, अब अगला प्रश्न है, जैसे कि आपको पता है कि अभी सर्दियों का मौसम है, तो आप इस मौसम में क्या-क्या खाना पसंद करते हैं, लिखकर या बोलकर बताइए। उदाहरण के लिए मुझे सर्दियों में मूंगफली खाना अच्छा लगता है। तो मूंगफली खाना अच्छा लगता है। उसके अलावा हमें और क्या खाना अच्छा लगता है? हमें जस्ट वेट, हमें गाजर का हलवा खाना अच्छा लगता है। गाजर का हलवा खाना अच्छा लगता है। ठीक है, उसके अलावा हमें गज्जक खानी भी अच्छी लगती है ना, गज्जक खाना पसंद है। हम्म, और जो भी चीज़ आपको खानी है, म-, पसंद है आप उनके नाम लिख सकते हैं। जैसे मुझे, हमें, यानी मुझे या आप अपने लिए किसी के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। गाजर का हलवा खाना अच्छा लगता है, गज्जक खानी अच्छी लगती है, है ना। चलिए अब आगे देखें। बच्चों, क्या आपको तुकांत शब्द याद है? तुकांत मतलब जिसका अंत में एक जैसा साउंड आता है, है ना। कविता में कुछ तुकांत शब्द आए हैं जो पढ़ने में सुनने में एक जैसे लगते हैं। नीचे दिए गए तुकांतों के, नीचे दिए गए शब्दों के तुकांत शब्द कविता में से ढूंढकर लिखिए। जैसे रोटी, कटोरी, तो आगे जैसे टिकता, बहाना, गीले, लाना, है ना, ये शब्द दिए गए हैं, तो इनके हमें तुकांत लिखने हैं। ठीक है, चलिए आइए शुरू करते हैं। चलिए लिखना शुरू करते हैं। जैसे पहला इन्होंने दिया हुआ है कटोरी तो गोरी, और टिक, टिकता तो टिकता का हम क्या लिख सकते हैं? दिखता।
हम्म बहाना लाना, गीले सीले और लाना का आना, ये सारे शब्द आप लिख सकते हैं। और इसके बाद ये जो क्वेश्चन है, आओ बातचीत करें में ये ये महिला और ये बच्ची आपस में क्या बातें कर रहे होंगी, आपको लिखनी है और ज़ोर ज़ोर से बोलकर अपनी अध्यापिका के साथ शेयर भी करनी है। तो उम्मीद है आपके लिए वर्कशीट यूज़फुल रही होगी। अगर यूज़फुल रही है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।